मेरे प्यारे देश स्वासियों, आज 25 सितंबर को देश के प्रखर मानुतावादी, चिंतक और महान सपूप दिन दयाल उपायताईजी का जन्मदिन मनाये जाता है। किसी भी देश के युवा जैसे जैसे अपनी पहचान और गवरों पर गर्व करते हैं, उन्हें अपने मौलिक विचार और दर्शन उतने ही आकरशिप करते हैं। दिन दयाल जी के विचारों की सबसे बड़ी खुबी यही रही है। उन्होंने अपने जीवन में विश्व की बड़ी बड़ी उतलप उतलप को देखा था। वो विचार धारों के संगर्सों के साक्षी बने थे। इसलिए उन्होंने एकात्म मानोव दर्शन और अंतियोदय का एक विचार देश के सामने रखा जो पूरी तरह भारतिय था। दिन दयाल जी का एकात्म मानोव दर्शन एक ऐसा विचार है जो विचार धारा के नाम पर द्वंत और दुराग्र से मुक्ति दिलाता है। उन्होंने मानो मात्र को एक समान मानने वाले भारतिय दर्शन को फिर से दुनिया के सामने रखा। हमारे सास्त्रों में करें आत्मबत सर्वभूत एशू। अर्था हम जीव मात्र को अपने समान माने, अपने जैसा विहवार करें। आधुनिक, सामाजिक और राजनेतिक परिप्रेक्ष में भी भारतिय दर्सन कैसे दुनिया का मारदर्सन कर सकता है ये दिंद्याल जी ने हमें सिखाया एक तरह से आज़ादी के बांग देश में जो हिन भावना थी उससे आज़ादी दिलाकर उन्होंने हमारी अपनी बहुदिक चेतना को जागरत किया वो कहते भी थे हमारी आज़ादी तभी सार्तक हो सकती है जब वो हमारी संस्कृती और पहचान की अभिवक्ति करे इसी विचार के आधार पर उन्होंने देश के विकास का वीजन निर्मित किया था दिन दैल उपाद जी कहते थे कि देश की प्रगति का पैमाना अंतिम पायदान पर मौजूद व्यक्ति होता है आज हादि के अमरित काल में हम दिन दैल जी को जितना जानेंगे उनसे जितना सिखेंगे देश को उतना ही आगे लेकर जाने की हम सब को प्रेणा मेहेगी मेरे प्यारे देश्वासियों आज से तीन दिन बात यानी 28 सितंबर को अमरित महुत्सव का एक विशेश दिन आ रहा है इस दिन हम भारत मा के वीर सपूत बगत सहीं जी की जैनती मनाएंगे बगत सहीं जी की जैनती के ठीक पहले उन्हें स्रधानली स्वरूप एक महत्वपुन नेने किया है यह तै किया है कि चंडिगर्ट एरपोर्ट का नाम अब शहीद बगत सहीं जी के नाम पर रखा जाएगा इसकी लंबे समय से प्रतिक्षा की जा रही थी मैं चंडिगर्ट, पंजाब, हर्याना और देश के सभी लोगों को इस नेने की बहुत बहुत बदाई देता हूँ साथियों हम अपने स्वतंतरता सेनानियों से प्रेणा ले उनके आदर्सों पर चलते हुए उनके सपनों का भारत बनाए यही उनके प्रति हमारी सरधांजली होती है शहीतों के समारक, उनके नाम पर स्थानों और स्थानों के नाम हमें कर्तवे के लिए प्रेणा देते हैं अभी कुछ दिन पहले ही देश ने कर्तब्य पत पर नेता जी सुभाचंदर बोश की मुर्ति की स्थापना के जरिये भी हैसा ही एक प्रयास किया है और अब सहीद बगत्री के नाम से चंडिगर एरपोर्ड का नाम इस दिशा में एक और कदम है मैं चाहूंगा अमरित महोत्सव में हम जिस तरह स्वतंतर्दा सेनानियों से जुड़े विशेस अवसरों पर सेलिबरेट कर रहे हैं उसी तरह 28 सितंबर को भी हर युवा कुछ नया प्रयास अवश्य करें वैसे मेरे प्यारे देश फासियों आप सभी के बास 28 सितंबर को सेलिबरेट करने की एक और वज़े भी है जानते हैं क्या है मैं जरब दो शब्द कहूंगा लेकिन मुझे पता है आपका जोश चार गुना जादा बढ़ जाएगा ये दो शब्द है सर्जिकल स्ट्राइक बढ़ गया न जोश हमारे देश में अमरित महोत्सव का जो अभियान चल रहा है उन्हें हम पूरे मनोयोग से सलिबरेट करें अपनी खुशियों को सबके सब्सक्राइब